खरके लोग को तो जैसा कि आप लोग को थम्म्निल दे के समझ में आही गया होगा कि आज हम बताने वाले हैं iPhone के बारे में कि बहुत सारी जगे आपने समझ में आपको भी कभी कभी सोचते होंगे कि iPhone को क्या हम Android बना सकते हैं एक वार हम लोगों को मन करता है कि अपने Android पे बहुत आई लोग काम करते हैं तो आज हम भी अपने iPhone यूज़ कर रहे हैं हम यूज़ को एंड्रोइट बना लें और इसके Android गी तरह यूज़ करें तो आज देखिए पूरा ये वीडियो आज हम आपको step by step बदाएंगे दोनों चीजों के बारे में कि क्या possible है iPhone को Android बनाना या Android को iPhone बनाना तो ये पूरा वीडियो आप देखेंगे इसे अच्छे से आप समझ पाएंगे कि possibility है या नहीं है तो चलिए आज वीडियो में यही ब आज वाली बात है तो इस सबसे पहले हम आपको बताते हैं जो कुछ फॉन होते हैं जो Android बोलते हैं operating system होता है जो जो की फॉन को चलाने के लिए काम में आता है Android और दूसरा होता है iPhone के अंदर iOS वो iPhone नहीं होता है iPhone की डिवाइस एपल की डिवाइस होती है उन सभी में iOS यह Google से Google द्वारा बनाया हुआ operating system है दूसरा है Apple द्वारा बनाया हुआ operating system जिसे हम iOS भोलते हैं जो की केवल Apple की डिवाइस के अंदर ही आपको देखने को मिलेगा अब दोनों में क्या अंतर होता है दोनों ही operating system है बट Android जो operating system है वो open source coding है जिसके जरिए कोई भी व्यक्ति च उसको change कर सकते हैं क्योंकि यह open source है इसकी coding जो है available है आप download करेंगे उस coding में आप change कर पाएंगे दूसरी जगह हम बात करें iOS की तो iOS open source नहीं है coding locked होती है केवल इसका जो coding unlock केवल iOS Apple के पास ही है तो iOS की coding unlock होती है इसलिए कोई भी इसको modification नहीं कर सकता इसके अंदर कोई छिडशार्ट नहीं कर सकता तो यह दोनों में अंतर है दोनों ही operating system के अंदर एक open source है दूसरा logged source है तो iOS और Android में यह अंतर है आप इस बात को अच्छी से समझ चुके होंगे यहां पर आप चलिए हम बात चलते हैं दूसरी डरव क्या आप अपने Android फॉन को iOS बना सकते हैं तो यहां पर कुछ हग तक आप यह चीज कर सकते हैं इसका इंटरफेस होता है उसको आप बहुत सारे Android में सॉफ्टर मिल जाएंगे उनके जरिए आप इसको तो चेंज कर पाएंगे जैसे की थीम होती है वह इस तरह के बना दी जाते हैं ताकि एकदम से लुक लगे कि आप iPhone यूज कर रहे हैं बागी ऑपरिटिंग सिस्टम तो आपका Android जाने वाला है उसके अंदर आप iOS नहीं डाल सकते है पॉसिवल्टी नहीं है क्योंकि हाडवेर वह इस तरह से डिजाइन किया गया है वह आप की एपल की डिवाइस के अंदर ही चलेगा लेकिन एक लुक दे सकते हैं Android फॉन को iOS की तरह आपको अग्दम से फील आएगा कि हम iPhone ही यूज कर रहे हैं उस थीम और लॉंचर डालने के बाद अब आ जाते हैं दूसरी बात पर कि क्या हम iPhone को Android बना सकते हैं तो यहां पर बिल्कुल भी नहीं हो सकता क्योंकि यह पहले हम बता चुके हैं अमने वीडियो में कि यह लॉग है इसका जो कोडिंग है वह लॉग होती है कि यह एपल की device के लिए बनाए गई है और एपल के जो employee होते हैं जो अंजीनर होते हैं वह ही इसको अनलोग कर सकते हैं वाकि यह नहीं हो सकता तो इसकी वज़े से इसके अंदर android का कोई भी operating system नहीं चल सकता जहां तक की बात है themes की तो इसके अंदर इस तरह की कोई अभी तक theme भी नहीं आती है जो कि आपको android का feel दे सकें और android की तरह आपका आईफोन लग सकें तो यहां पर यह दोनों clear हुआते हैं कि आप कुछ तरह की theme और launcher नहीं आते हैं जो कि आप android की तरह इसको बना पाएं तो आज की वीडियो में उम्मीद करता है कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और आपके मन में जो बहुत सारी doubt आ रहे थे इस चीज़ को लेगे वह आपके हद कापी हद तक solve हुई होँगे तो आसा करते हैं आपको वीडियो कर प्रसंद आया हो तो लाइक जरूर करें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी सेर करें ताकि उनको यह सब जानकारी मिल सके और अगर आप पहली बर आएं तो चैनल पर तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए लाइक कीजिए शेर कीजि झाल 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 झाल